Good afternoon students. This is our fifth class isometric projection. Our next topic is isometric projection. इससे भी हमेशा इम्पोर्टेंट हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, थोड़ा प्रैक्टिस करने पे बन जाता है। यहाँ पे मेन बात यह है कि जैसे हम यदि कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, लेंथ, विड्थ एंड हाइट तीनों को यहाँ पे हम एक साथ दिखा सकते हैं। इससे पहले जो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन आपने पढ़ा है उसमें फ्रंट व्यू बनाते हैं, फ्रंट व्यू के पीछे नीचे टॉप व्यू बनाते हैं, फ्रंट व्यू के बगल में साइड व्यू बनाते हैं। उसे आपको समझाना पड़ेगा अगले को और अगले को भी ये समझ में आना चाहिए। यहाँ पे ऐसा है कि कोई भी व्यक्ति देखकर पहचान सकेगा कि ये क्या ऑब्जेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों एक साथ दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये आपको एक लाइन, ये बेस बना हुआ है, ये बेस वाला लाइन है, बेस लाइन है ये। यहाँ से ये थर्टी डिग्री पे एक एक्सिस गया हुआ है, ये थर्टी डिग्री पे एक एक्सिस गया हुआ है और ये परपेंडिकुलर एक एक्सिस गया हुआ है। ये तीनों को आइसोमेट्रिक एक्सिस बोलते हैं। यहाँ पे एक में हम लेंथ दिखा सकते हैं अपने हिसाब से, एक में विड्थ दिखा सकते हैं और ये तीसरे पे हाइट दिखा सकते हैं। तो इससे हमको आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाते हैं। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाने के लिए हमको एक आइसोमेट्रिक स्केल की ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे यहाँ पे यदि हम लोग ये 90 डिग्री पे दो लाइन बनाए हुए हैं और ये बराबर लेंथ के हैं, यहाँ से 45 डिग्री का एक लाइन हम खींचें और इसकी लेंथ यदि 5 सेंटीमीटर है तो इसको 5 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दें। ये इसको हमने 5 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहले पार्ट को हमने ज़ीरो बोला, नेक्स्ट को one, next two, next three और ये फोर और ये पहले वाला एक पार्ट है। तो यदि ये वाला पॉइंट बी, ये वाला ए हो और ये ओ हो, यहाँ पे A O equal to O B हो और ओ पे ये एंगल 90 डिग्री हो तो ये एंगल आपका 45 डिग्री आएगा, ये एंगल 45 डिग्री आएगा। यहाँ पे हमें एक और लाइन खींचनी पड़ेगी जो 30 डिग्री का एंगल बनाएगा। ये एंगल आपका 30 डिग्री का बनाएगा। ठीक है, समझ रहे हैं आप। बड़ा वाला 45 डिग्री का एंगल था और ये छोटा वाला 30 डिग्री का एंगल बना रहा है। ये वाला पॉइंट आपको पॉइंट डी मिल गया।
डी मिल गया। अब हमें ए डी के पैरेलल समानांतर लाइन थ्री से खींचना है, वैसे ही टू से खींचना है, पैरेलल समानांतर लाइन खींचने हैं, वन से खींचना है, जीरो से खींचना है, और इसको भी हम दस भाग में बांट ले तो यहाँ पे मिलीमीटर वाले हो सकते हैं जब ये पाँच सेंटीमीटर की लाइन हो ए बी। तो यहाँ पे बी डी पे हमको आइसोमेट्रिक स्केल मिलेगा। ये आइसोमेट्रिक लेंथ है हमारे आइसोमेट्रिक स्केल, ये आइसोमेट्रिक स्केल है और ये हमारे आइसोमेट्रिक लेंथ हमको मिल रहे हैं। जो गिवन लेंथ को नाइन बाई इलेवन के रेशो में छोटे कर देते हैं, नाइन बाई इलेवन, तो ये आता है आपका पॉइंट एट वन फाइव यानी एटी वन पॉइंट फाइव परसेंट ये किसी भी ड्राइंग को छोटा कर देता है। तो यहाँ पे आइसोमेट्रिक स्केल यूज़ करते हैं। जब भी आपको आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाना होगा तो यदि बोलेगा वहाँ पे थर्टी सेंटीमीटर तो थर्टी मिलीमीटर या थ्री सेंटीमीटर, तो यहाँ से ये थ्री एक्चुअल लेंथ हो रहा है थ्री, उसका आइसोमेट्रिक लेंथ यहाँ से ये वाला थ्री होगा। जैसे थर्टी फाइव बोलेगा तो ये जीरो से ये थ्री और यहाँ पे एम एम वाले में one two three four five ऐसे यहाँ पे फाइव गिनेंगे तो यहाँ से ये थ्री वाला लेंथ ये हो जाएगा आपका थर्टी फाइव हो जाएगा। थर्टी फाइव आपको करके बता रहा हूँ, ये थ्री है, ये जीरो है, ये जीरो से ये थ्री और इधर पे फाइव पार्ट थर्टी फाइव। तो ये आपका आइसोमेट्रिक स्केल ऐसा उपयोग करते हैं। जो भी क्वेश्चन आपको दिया होगा उसमें ऐसा आइसोमेट्रिक स्केल से नापेंगे और कोई ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए यूज़ करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस में आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन नहीं बोला होता है, आइसोमेट्रिक व्यू बनाने को बोला होता है। तो जब भी आपको आइसोमेट्रिक व्यू बनाना हो, आइसोमेट्रिक व्यू, तब आपके पास एक फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी कि आपको इस स्केल को यूज़ नहीं करना है, आइसोमेट्रिक स्केल को यूज़ नहीं करना है, यानी जो लेंथ आपको दिया हुआ रहेगा उसी को आप लोग उपयोग कर लेंगे। आइसोमेट्रिक स्केल को आइसोमेट्रिक व्यू में यूज़ नहीं करना होता है। इसको तभी यूज़ करते हैं जब आपको आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाना होता है, क्योंकि ये लेंथ को छोटा कर देता है, 81.5% छोटा कर देता है ये लेंथ को।
तो इस क्वेश्चन में यदि इसकी ऊंचाई 100 mm दी हुई हो और ये चौड़ाई 20 mm दी हुई हो, यहाँ पे भी ये चौड़ाई 20 mm और मोटाई मान लो तीस दस एम एम दिया हो, टेन एम एम दिया हो, ठीक है। ये ऊपर वाला फ्रंट व्यू है, नीचे वाला टॉप व्यू है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे हम लोग लेंगे और ये थर्टी थर्टी डिग्री पर दो एक्सिस खींचा और हंड्रेड एम एम यदि बोला हुआ है तो ये हंड्रेड एम एम की ऊंचाई स्केल से अच्छा सीधा बनाएंगे परपेंडिकुलर, और यहाँ पे भी बनाएंगे हंड्रेड एम एम। और ये जो आपको चौड़ाई बताया हुआ था ट्वेंटी एम एम बताया हुआ था, तो ये ट्वेंटी एम एम का यहाँ पे चौड़ाई बनाएंगे हम लोग, हंड्रेड एम एम ऊंचाई और ट्वेंटी एम एम की चौड़ाई बनाएंगे। फिर आपको मोटाई भी मैंने बताया हुआ था, मोटाई बताया हुआ था टेन एम एम, तो यहाँ इस दूसरे साइड में एक्सिस में हम यहाँ मोटाई ले लेंगे टेन एम एम का मोटाई, और ऊंचाई उसकी सेम रहेगी हंड्रेड एम एम, तो यहाँ पे ये ऊंचाई सेम आ जाएगी हंड्रेड एम एम, ऊंचाई सेम आ जाएगी हंड्रेड एम एम। और इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ पे खींचेंगे, उसी के पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ पे भी खींचेंगे, और इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ पे खींचेंगे। तो अब ये आपको एक तरह से कोई बुक की तरह का दिखना समझ में आ रहा है, ये कैसे बनाते हैं हम आइसोमेट्रिक व्यू। तो ये जैसा बुक में बना हुआ था वैसा ही आइसोमेट्रिक व्यू हमने बना लिया है। तो अब आइसोमेट्रिक बनाने के लिए आपको स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। सबसे पहले से यदि हमको स्क्वायर दिया हो, मान लीजिए ये स्क्वायर दिया हुआ है twenty M M by twenty M M, ठीक है, twenty M by twenty M का आपको स्क्वायर दिया हुआ है और इसका आपको आइसोमेट्रिक व्यू बनाना है। तो इसको हम लोग कैसे बना सकते हैं? तो देखिए, सबसे पहले हमको एक ऐसा छोटा हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना होता है, उसमें फिर थर्टी डिग्री का एंगल लेके एक एक्सिस और थर्टी डिग्री का एंगल लेके ये दूसरा एक्सिस खींचते हैं। हमारी जहाँ पे भी इच्छा हो वैसा हम लेंथ और विड्थ को ले सकते हैं। मान लीजिए लेंथ ट्वेंटी एम एम और ट्वेंटी एम एम दिया हुआ हो, तो ये थर्टी थर्टी डिग्री का हमने एंगल पे खींचा हुआ है ये दो एक्सिस। अब ये लेंथ को हम ले लें, मान लो इस साइड ले लें, अपने ऊपर रहता है, किसी भी साइड हम ले सकते हैं ये ट्वेंटी एम एम, और एक को हमने ऊंचाई में ले लिया, ठीक है, एक को हमने ऊंचाई में ले लिया, तो यहाँ से ये ट्वेंटी हमने मेज़र किया और परपेंडिकुलर लंबवत रेखा बना दी, यहाँ से भी ट्वेंटी एम एम मेज़र किया और ऐसे लंबवत रेखा बना दी और इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ से खींचा। तो ये जो आपको मिला ये वाला डायग्राम आपका आइसोमेट्रिक व्यू है। इसके दो तीन तरफ से जैसे हमने इस साइड लेके बनाया है वैसे इस साइड भी लेके बना सकते हैं। फिर ये एक ऐसा लाइन खींचा, एक इधर थर्टी डिग्री का लाइन खींच लिया और ये हाइट बना लिया इधर ट्वेंटी का हाइट, फिर यहाँ ट्वेंटी का लेंथ ले लिया, फिर यहाँ ट्वेंटी का हाइट बना लिया और इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ पे खींच लिया, तो ये हमको ये दूसरा आइसोमेट्रिक व्यू मिल गया जिसका लेंथ ट्वेंटी ट्वेंटी का है। तो इस स्क्वायर को हम ऐसा या ऐसा दो तरह से स्क्वायर आइसोमेट्रिक बना सकते हैं। एक और बना सकते हैं जहाँ पे हम एक साइड ले, ले लें, एक लेंथ को ले लें और एक साइड विड्थ को ले लें, ऐसा भी हम लोग बना सकते हैं। तो ये दो तीन तरह के होते हैं जिनको जोड़ जोड़ के हम डिफरेंट हमारे क्वेश्चंस बना सकते हैं। ये थर्टी डिग्री का एंगल, ये थर्टी डिग्री का एंगल, आगे चल के इनको जैसा आपको ज़रूरत पड़ेगी वैसा यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे एक साइड में हमने ले लिया ट्वेंटी का लेंथ और एक साइड में ले लिया हमने दूसरा ट्वेंटी का विड्थ को ले लिया। फिर अब यहाँ वर्टिकल वाला नहीं कर रहे हम लोग, एक को लेंथ लिया एक को विड्थ लिया हुआ है, तो इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ खींच लिया और इसके पैरेलल समानांतर लाइन यहाँ खींच लिया। तो ये पैरेलल समानांतर लाइन खींच लिया बोलने पे इसके लिए हमको यूज़ करना पड़ता है मिनी ड्राफ्टर। जो यूज़ करते हैं उस मशीन का नाम है मिनी ड्राफ्टर। आपको सिखाया हुआ हूँ इसमें काम करना। मिनी ड्राफ्टर से हम लोग पैरेलल लाइंस खींचते हैं। तो ये आपको स्क्वायर को तीन तरह से हम आइसोमेट्रिक बना सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको आइसोमेट्रिक बनाना सिखाऊंगा कोई ट्रायंगल का। यदि हमें एक कोई ट्रायंगल दिया हुआ हो, ठीक है, ऐसे यदि हमको कोई ट्रायंगल दिया हुआ है और इसका हमको आइसोमेट्रिक बनाना है तो इसको हम लोग एक काम कर सकते हैं, इस ट्रायंगल को एक रेक्टेंगल के हम लोग बॉर्डर बॉर्डर बना ले परपेंडिकुलर, यहाँ से भी परपेंडिकुलर लाइन खींच के फिर ये टॉप को यहाँ टॉप से होके जा रहा है, ऐसा इसको हमने एक रेक्टेंगल बना लिया। अब रेक्टेंगल बनाने के बाद हम क्या करेंगे, बहुत ही मज़ेदार है, जैसा ऊपर हमने स्क्वायर का बनाया था वैसे ही सेम केस यहाँ पे भी चलेगा। ये पहले एक हमने लाइन खींची, फिर ये थर्टी डिग्री के एंगल पे एक साइड हम लेंथ ले लेंगे, एक साइड हम विड्थ ले लेंगे या टॉप में भी ले लेंगे, जैसा हमारा इच्छा हो वैसा हम लोग इसको बना सकते हैं। तो ये दूसरे साइड को मैं विड्थ को मैं ऊंचाई में ले रहा हूँ, ये विड्थ को ले लिया ऊंचाई में। ये डायमेंशन दिए होंगे, डायमेंशन की आप चिंता मत करिएगा। और ये ऐसा इसके पैरेलल समानांतर मैंने यहाँ पे खींच लिया। अब ये आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ था तो ये डायमेंशन दिया हुआ रहेगा, ये भी डायमेंशन दिया रहेगा, ये भी डायमेंशन दिया रहेगा। यहाँ से मेजर किया और यहाँ पे वो पॉइंट मैंने मार्क कर लिया। ये पता नहीं कैसा हो जाता है आ, पेन के चक्कर में। फिर इसको इस पॉइंट से जोड़ दिया और इसको इस पॉइंट से जोड़ दिया। तो आपको जो ट्रायंगल जिसका आपको आइसोमेट्रिक बनाना था, ये आपका ट्रायंगल का आइसोमेट्रिक आपको मिल गया। तो ऐसा यदि आपको कोई भी क्वेश्चन में ट्रायंगल बोले, स्क्वायर बोले, पेंटागन बोले, ऐसे कोई शेप बोले, तो उनको भी हम लोग ऐसा स्क्वायर या रेक्टेंगल पे फिट करके और फिर ऐसा डिफरेंट थर्टी थर्टी डिग्री का लेके बना सकते हैं। अब इसको ऐसे लेफ्ट साइड में बनाया है, वैसा चाहें तो राइट साइड वाला भी, या ऐसा लेफ्ट साइड वाला जैसा बनाया, राइट साइड वाला बनाया, ये बनाया, ये तीनों तरह से हम लोग इसको बना सकते हैं। ऐसे ही आगे चल के आपको सर्कल का ज़रूरत पड़ेगा। सर्कल का यदि आपको बनाना है तो उसके लिए भी सेम मेथड रहेगा। अब आप समझ गए होंगे सर्कल बनाना है तो क्या करना पड़ेगा। ये पहले सबसे पहले आपने एक सर्कल बनाया, फिर उस सर्कल को क्या किया, एक स्क्वायर के अंदर बंद कर दिया। टच होके जा रहा है, ठीक है, ये टच होके जा रहा है तो स्क्वायर बनेगा नहीं, आप जानते हैं स्क्वायर बन जाएगा। ये लाइन सीधी आएंगी, थोड़ा सा मैं आ, स्केल नहीं यूज़ कर पा रहा हूँ ना, इसलिए। तो ये ऐसा आपको स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। अब इस स्क्वायर को जैसे हमने यहाँ बनाया हुआ है वैसा स्क्वायर उसके अंदर हमको सर्कल बनाना है। तो क्या होगा कि स्क्वायर के अंदर हमको सर्कल बनाने के लिए ये आपको पॉइंट सेंटर पॉइंट है, ये सेंटर पॉइंट है, ये सेंटर पॉइंट है, ये सेंटर पॉइंट है, ये सब आप फाइंड आउट कर सकते हैं। वैसे ही इनके बीच में एक आध और कोई पॉइंट हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं, है ना। ये पॉइंट हम यहाँ मेज़र कर सकते हैं और वैसे ही यहाँ बना सकते हैं। तो ये हमको पॉइंट मिलेंगे, ये मिला हमको सेंटर पॉइंट, वीडियो वीडियो हाँ, ये हमको पॉइंट मिला सेंटर पॉइंट, ये भी सेंटर पॉइंट, ये भी सेंटर पॉइंट, ये भी सेंटर पॉइंट। अब वैसे ही कॉर्नर लोकेट कर दूं मैं तो यहाँ से वर्टिकल लाइन खींचा, यहाँ से इसके पैरेलल, यहाँ से इसके पैरेलल हमको लाइन खींचनी है, तो ये हमको एक पॉइंट और मिल जाएगा। वैसे ही इसके पैरेलल लाइन और ये वर्टिकल लाइन, वैसे ही इसके पैरेलल लाइन एक्सिस के ये वर्टिकल लाइन, वैसे ही इसके पैरेलल लाइन और ये वर्टिकल लाइन। तो हमको ये आठ पॉइंट मिल गए जिनसे हम इसको एक स्मूथ कर्व बना सकते हैं। आपको कर्व बनाना मैंने सिखाया हुआ है, फ्रेंच कर्व को यूज़ करके हम लोग ऐसा बनाते हैं। पर आप देख रहे हैं ये थोड़ी सी दिक्कत आ रही है इसमें, उतने अच्छे से यहाँ पे आपको सर्कल को यदि आप उसका सर्कल का यदि आप आइसोमेट्रिक बनाएंगे तो वो आपको पता है एलिप्स बनेगा। ये एलिप्स उतना अच्छा नहीं बन पाया, तो इसके एलिप्स बनाने के लिए और भी हमारे पास मेथड है, वो हम अभी आपको सिखाएंगे।